किसान भाइयों और बहनों नमस्कार। आज हम लोग खेती की एक बहुत ज्वलंत समस्या के बारे में बात करेंगे और वो समस्या है खेती की लागत का लगातार बढ़ना। यह जो समय चल रहा है इसमें खेती की लागत अचानक बढ़ जाती है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि खरीफ के मौसम में अगस्त सितंबर के माह में हमारे खेत में रोगों और कीड़ों का आक्रमण बढ़ जाता है और इन रोगों और कीटों के आक्रमण को कंट्रोल करने के लिए, इनको नियंत्रित करने के लिए हम लोग सीधे रासायनिक दवाओं की ओर जाते हैं और यहीं पर हमारी खेती की लागत बढ़ने के कारण की शुरुआत हो जाती है। अगर हम लोगों ने पहले से प्लान नहीं किया होता है, पहले से योजना नहीं बनाई होती है कि हम लोगों को कौन से रोग के लिए, कौन से कीड़े के लिए कौन सी दवा की आवश्यकता है, तो हम लोग सीधा दवाओं के विक्रेता के पास दौड़ लगाते हैं और वो जो दवा हम लोगों को अनुशंसित कर देता है हम लेके आ जाते हैं। ज़्यादातर खेती में यहीं से समस्या की शुरुआत होती है। इसके समाधान के लिए हम लोगों को चाहिए कि हम लोग खेती की योजना तैयार करें। किस तरह से? खेती की योजना में हमें मालूम है कि हम कौन सी फसल लगाने वाले हैं और इस फसल में कौन से कीड़े और रोग लगने की संभावना है। अगर हम लोग यहाँ से अपनी योजना की शुरुआत करते हैं तो हमें अच्छे रिजल्ट, अच्छे परिणाम मिलने की संभावना बढ़ जाती है। खेत में जो भी समस्या आ रही है उसका उपाय जो है हमें बीजों से शुरुआत करनी चाहिए। अगर आपके बीज शुद्ध हैं, उनमें कीट और रोगों का प्रकोप नहीं है, तो आपकी फसल भी रोग और कीटों के प्रभाव से मुक्त रहेगी। लेकिन अगर आपका बीज शुद्ध नहीं है, आपने बीज का बीजोपचार नहीं किया है, तो इसकी संभावना बढ़ जाती है कि हमारे खेत में रोगों और कीड़ों का आक्रमण ज़्यादा होगा। अब बात आती है, ये रोग और कीड़े आ गए हैं तो हमको क्या करना है। तो रासायनिक दवाओं के पहले हम लोगों को कुछ ऐसे उपाय करने चाहिए जो कि घरेलू स्तर पर किए जा सकते हैं, जो कि कम खर्चे में किए जा सकते हैं और जो कि सतत निगरानी से हमारे खर्चे में कमी लाना संभव है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जैसे कि कीड़ों के लिए दो तरह की चीज़ें हम कर सकते हैं। सबसे पहली बात यह है कि हम बीजोपचार करें। दूसरी चीज़ है कि प्रपंचों का उपयोग करें। हम लोग जानते हैं कि प्रपंच अर्थात ट्रैप जो है वो कीड़ों की संख्या को हमारे खेत में नियंत्रित करने के काम में आता है। आप जानते हैं कि फेरोमोन ट्रैप, अगर हम 1 हेक्टेयर में 20 से 25 फेरोमोन ट्रैप लगा देते हैं तो कीड़ों की जनसंख्या को नियंत्रित करने में सहायता हमको मिल जाती है। इसी तरह से अगर हम लोगों ने लाइट ट्रैप का उपयोग किया तो भी कीड़ों की जनसंख्या खेत में कम की जा सकती है। तो कुछ ये काम करिए। इसके अलावा अपनी खेत की मेड़ें जो हैं उनको खरपतवार से मुक्त रखिए।
अक्सर जो रोगों के जीवाणु होते हैं, विषाणु होते हैं, वो इन्हीं खरपतवारों के ऊपर कार्य करते हैं और इन्हीं खरपतवारों के ऊपर कीड़े भी अंडे देते हैं। तो अगर आपका खेत खरपतवारों से मुक्त रहेगा तो संभावना में फिर से आशंका में कमी लाई जा सकती है। यानी कि हमको सही समय पर अनुशंसित दवाओं से खरपतवारों का नियंत्रण कर लेना है। उसके बावजूद अगर आपके खेत में कीड़ों की संख्या नियंत्रित नहीं हो रही है तो पहला उपाय जो कि रासायनिक नहीं है और हमारे घरों के आसपास उपलब्ध है, वो उपाय है नीम का उपयोग करना। नीम की खली, नीम की पत्ती, इन दोनों से किस प्रकार से हम लोग कीटनाशक या कीट विकर्षक दवाओं का निर्माण कर सकते हैं, ये हम आपको बताएंगे किसी और दिन। लेकिन हाँ, नीम एक हमारे लिए बहुत उपयोगी पौधा है। नीम का पौधा है, करंज का पौधा है, ये सब हमारे लिए काम में आ सकते हैं। अगर सब कुछ होने के बावजूद आपको रासायनिक दवाओं का उपयोग करना ही है तो सबसे पहले विशेषज्ञों से मिलकर यह पता करें कि किस प्रकार के कीड़े के लिए कौन सी दवा काम करेगी। अगर आपके पास इसका अनुमान है, आपको इसकी जानकारी है, तो आप उस दवा का सही समय पर उपयोग करिए। यानी कि जब खेत में कीड़ों की जनसंख्या कम हो और जब उनकी उम्र उस कीटनाशक के माध्यम से नियंत्रित होने की हो, तब आप उस अवस्था पर रोकथाम के लिए रसायनों का उपयोग करिए। तो इस तरह से अगर आप करेंगे तो आपकी लागत जो है वो कम होती जाएगी और कीड़ों का नियंत्रण भी संभव होगा। एक गलती जो अक्सर हम लोग करते हैं कि दवाओं का बार बार असंतुलित और अविवेकपूर्ण छिड़काव करते हैं। अर्थात किसी दवा को हमको 15 से 20 दिन बाद जो है खेत में दोबारा डालनी है, उसका अंतर हम लोग कम कर देते हैं। यानी कि 15 से 20 दिन में दोबारा उसका छिड़काव ना करके हम लोग 10 दिन के अंतर पर ही उसका छिड़काव कर देते हैं या 30 दिन के अंतर के बाद उसका छिड़काव करेंगे। इस तरह से हम लोग कीड़ों की संख्या पर नियंत्रण नहीं कर पाते हैं और वो रोग जो है वो कीड़े जो हैं वो बढ़ते जाते हैं। इसी तरह से रोगों के नियंत्रण के लिए हमको क्या करना है कि पहला पौधा जब आपको अपने खेत में रोगग्रस्त दिखता है तो उसको आपको चाहिए कि आप उस पौधे को बहुत सावधानी पूर्वक उखाड़ें, उसको एक पॉलिथीन में बंद करें और उसके बाद उसको कहीं दूर ले जाके जला दें। अगर आप वो पौधा उखाड़ेंगे और उसको खेत में ही छोड़ देंगे तो उसके विषाणु जो है, रोग के विषाणु या जीवाणु जो है वो उस खेत में बने रहेंगे और वो जो आशंका है कि वो संक्रमण कर सकते हैं तो वो संक्रमण कर देंगे। कई बार हम लोग एक्सपायरी दवाओं का उपयोग अपने खेत में कर लेते हैं, यानी कि उनके उपयोग करने की अंतिम तिथि बीत चुकी है, उसके अंदर जो सक्रिय तत्व है वो खत्म हो चुका है, उसके बावजूद हम उन दवाओं का उपयोग करते हैं। तो इस तरह से अगर हम वो करते हैं तो हम खेती की लागत बढ़ाते हैं और हमारे पास कोई सफलता भी नहीं मिलती है। इसके अलावा कई बार हम रोगों के आने पर कीटनाशक दवाओं का छिड़काव कर देते हैं और कीटनाशक कीड़ों के आने पर रोगनाशक दवाओं का छिड़काव कर देते हैं। तो चूंकि वो समस्या वो दवा उस समस्या का समाधान नहीं कर पाती है तो लागत भी बढ़ जाती है और हमें कोई अपने प्रयास की सफलता नहीं मिलती है। दो दवाओं को आपस में मिला देते हैं, खरपतवारों नाशी को कीटनाशी दवाओं के साथ में या रोगनाशी दवाओं के साथ में हम लोग मिला देते हैं और हम सोचते हैं कि इस तरह से हमारा श्रम बच जाएगा। लेकिन इन दो दवाओं के मिश्रण हो जाने से एक कोई तीसरा उत्पाद बन जाता है जो ना कि तो खरपतवार को मारता है और ना ही उस कीड़े या रोग को खत्म करता है जो कि हमने सोच के ये कार्य किया था। तो इस तरह से दो दवाओं को मिश्रित ना करें और उनको उनके अनुशंसित समय पर, अवस्था पर अलग अलग ही जो है उसका उपयोग करें। आप कम या अधिक सांद्रता का घोल तैयार ना करें। दवाओं के पैकेट पे हमेशा लिखा होता है, उनके डब्बे पे हमेशा लिखा होगा कि आपको 1 लीटर पानी में कितने मात्रा दवा मिलानी आवश्यक है। अगर आप ढक्कन के हिसाब से चलेंगे, आप अगर उसको नाप के दवा का उपयोग नहीं करते हैं तो हो सकता है कि घोल में दवा की मात्रा कम पड़े या अधिक हो जाए। अगर दवा की मात्रा कम पड़ेगी तो कीड़ों का नियंत्रण नहीं होगा, रोग का नियंत्रण नहीं होगा, और अगर दवा की मात्रा अधिक पड़ जाएगी तो हम कम दवा में भी उसका जो नियंत्रण कर सकते थे उसकी बजाय हमने ज़्यादा दवा उपयोग करके हम अपनी खेती की लागत बढ़ा देते हैं। इसके अलावा हम लोग अनुशंसित समय पे और अनुशंसित अवस्था पे अगर दवाओं का छिड़काव नहीं करते हैं तो भी हमारे खेती की लागत जो है वो बढ़ती जाती है। एक होता है, एक स्तर हमको पता करना चाहिए जिसको हम लोग कहते हैं आर्थिक हानि का स्तर। आर्थिक हानि का स्तर वो स्तर होता है कि जब हमको कीड़ों के द्वारा किए जाने वाला नुकसान दवाओं के प्रयोग में होने वाले खर्चे के बराबर होता है। अगर आपका आर्थिक हानि का स्तर बड़ा हो, यानी कि आपके पास में इसका उपयोग, दवा का उपयोग करने से आप बड़े हानि को रोक पा रहे हैं, तो उसको हमें दवा का उपयोग करना अनुशंसित होता है। अन्यथा उस दवा का उपयोग करके हम अपने पैसे की बर्बादी कर रहे होते हैं। इसके अलावा सही स्प्रेयर पंप का या पावर पंप का चुनाव ना करने से भी हमको अपेक्षित सफलता नहीं मिल पाती है और हमारी खेती की लागत बढ़ती जाती है। तो किसान भाइयों, इस तरह से आप लोग हमेशा याद रखिए कि जब भी दवाओं का उपयोग कर रहे हों तो आप लोगों को बहुत सावधानी पूर्वक और बहुत समझदारी पूर्वक इनका उपयोग करना है, ताकि हमारे खेत में रसायनों का उपयोग हम विवेकपूर्ण तरीके से करके अपनी खेती की लागत में कमी ला सकें। तो इस तरह की और चीज़ों के लिए आप jawahar kisan चैनल से जुड़े रहिए और समय समय पर हम आपके लिए बहुत छोटी छोटी परंतु उपयोगी सामग्री आपको बताते रहेंगे। आपको एक अच्छा और प्रगतिशील किसान बनाकर ज़रूर रखेंगे। किसान भाइयों और बहनों, अगर आपको jawahar kisan पर दिखाए जा रहे वीडियो पसंद आ रहे हैं और लाभकारी लग रहे हैं तो इसको आप लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपको किस तरह के वीडियोस की ज़रूरत है, किस तरह की जानकारी की आवश्यकता है, इसको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर सूचित करें ताकि हम आपको वो जानकारी सही समय पर पहुंचा सकें। धन्यवाद।